प्रेंड स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल क्रिकेट एक्सपर्ट में दोस्तो आईपियल 2022 का 19 वा मुकाबला कुलकाता नाइट राइडर्स वरसेस दिल्ली कैपिटल के बीच 10 अप्रेल को दो पहर के 3.5 बजे से खेला जाना है ये मुकाबला खेला जाना है मुंबई के बेबॉन स्टेडियम में और आज के इस वीडियो में हम इसी मैच का प्रेब्यू करने वाले हैं इस वीडियो में हम आपको बताएंगे बेबाउन की पिश रिपोर्ट के बारे में जो इस मुकाबले में कैसा इंपक्ट दिखाने वाली है खेल के उपर इसके अलावा दोनों ही टीमों की प्लेइंग 11 बताते हुए मैच प्रिब्यू मैच प्रेडिक्शन करते हुए एक बैत इससे पहले आपसे काना चाहेंगे चैनल को अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन का बेल भी आल वाला टिक जरूर आन कर लीजिए क्योंकि अगर आप किर्केट लोग पसंद करते हैं तो चैनल के माध्यम से किर्केट समंदी सारी चोटी वड़ी अपडेट आपको देने के साथ साथ सभी मैच की बेश्ट ड्रीव लेवन टीम बिलकुल फ्री में आपको दी जाती है दोस्तो बात करें इन दोनों टीमों के बीच होने वाले इस मुकाबले की वेन्यों की तो ये बेबोन की पिछ पर खेला जाना है ये मुकाबला वेबोन की पिछ में अब तक जो हम देखते आ रहे हैं IPL 2022 के दोरान धेरो स्कोर बनते नजर आ रहे हैं यहां पर मोस्टली बैटिंग फ्रेंडली पिछ मानी जा रही है हलाकि कभी-कभी गेदबाजी भी यहां पर अच्छा रंग में दिख रही है लेकिन ज्यादा तर मौकोप अच्छे खासे स्कोर देखने को मिले हैं इस IPL 2022 में अब तक यहां पर कुल मिला के चार मुकाबले हो चुके हैं जिसमें तीन बार चेज करते हुए और एक बार डिफेंड करते हुए टीमें जीती हैं आप देख सकते हैं इन चार मुकाबलों में खु कोई मुकाबला नहीं जीत सकी है उसने भी 210 रन का बड़ा टार्गेट दिया तो लखनाउ सूपर जाइंट्स ने तीन गेज सेस रहते 211 कर लिए पंजाब किंग्स ने तीसरे मुकाबले में 20 ओबरों में 180 बनाए तो CSK की टीम हाला कि इस बार मात्र 18 ओबरों में 126 रनों प्याल आउट हो गई और वहीं दोस्तों इस वेन्यू पर हुए अब तक के अंतिम मुकाबले की बात करें तो पंजाब किंग्स ने 20 ओबरों में 189 रन बनाए तो वहीं गुजराट टाइटन्स ने राहुल टेवटिया के लगाता दो गेदो में 26 लगाते हुए अंतिम गे करते हैं कि इस मुकाबले में भी पहले इनिंग में बैटिंग करने वाली टीम 170-180-180 के बीच में यहां का स्कोर कर सकती है इसके अलावा दोस्तों टीम न्यूज की बात करें तो दोनों ही टीमों के सभी प्रमुख खिलारी लगभग एबिलेवल हो चुके हैं तो खास कुछ चेंजिच की उमीद कमी है वैसे कोलगाता नाइट राइडर्स की अगर प्लेइंग लेवन की बात करें तो यहां पर बैंक टे सायर आजिक की रहाडे स्रेय सायर नितीस राडा सैम बिलिंग आंदेर रसल पैट केमिन सुनिल नरायन उमेस यादो वरूर चक्रवर्ती और र अगर फिट हो गए होंगे तो फिर से आज आएंगे पहले मुकाबले में जरूर खेले थे लेकिन पूरी तरह से फिटनीस एचीव करते नहीं नजर आये थे और जंबर 11 पर मुस्तफिजूर राहमान की प्लेइंग इलेवन में जगह बन सकती है इसके बाद दोस्तो मैं इस प्रिव्यू की बात करें तो जहां पर दोनों ही टीमों पॉइंट टेवल में काफी अंतर है दोनों ही टीमों के बीच में कोलकाता नाइट राइडर जहां चार मुकाबलों में तीन जीत एक हार के साथ टॉप पर मौजूद है तो बात करें हम कोलकाता लागातार कंसिस्टेंटली परफॉम कर रही है तो हम उमीद कर सकते है कि कोलकाता यहां भी मुकाबला जीत आए वही दोस्तो दिल्ली कैपिटल को अगर यह मुकाबला जीतना है तो उनके टॉप अर्डर बैटिंग करम को यहां पर अपना काम करना होगा जो काफी हद तक अभी तक यहां पर पिठ्वी सा के एर्द गेर्द घूमता नजर आ रहा है इसके अलावा दोस्तों अगर आप फैंटेसी क्रिकेट केलते हैं तो उसके लिए हमने जो आपको टीम रिकमेंड की है उससे पहले आप से कहना चाहेंगे टॉस के बाद फाइनल प्लेंग बिकल्प में बैंक्टेस एयर, पैट केमिंस, आंदे रसल और अकसर पटेल को हमने पिक किया है गेदबाजी बिकल्प में सुनिल नरायन उमेश यादो और कुल्दी प्यादो हमारे गेदबाज होने वाले हैं टीम का कैप्टन इस बार हमने आंदे रसल को जबकि वाइस कै कैप्टन के रूप में स्रेयर अयर को पिक किया है जो X-KKR, X-Dillly Capital प्लेएर भी और कैप्टन भी रहा चुके है अभी KKR के कैप्टन है तो निश्चित तोर पर इनहें हम वाइस कैप्टन इस उम्मीद से कर रहे हैं कि इस मुकाबले में ये बहतर कर पाएंगे वीडियो क पूरा देखने के लिए धन्यबाद दोस्तों